Hello friends, BSc second year organic chemistry में शॉर्ट क्वेश्चन की सीरीज़ में आज हम कवर करेंगे क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 में पूछा गया है how will you prepare phenol from benzoic acids, मतलब कि Benzoic एसिड से आप फिनॉल को कैसे प्रिपेयर करेंगे, कैसे बनाएंगे। तो देखिए, अगर आपको ये रिएक्शन याद करना है तो सिंपली आपको सबसे पहले Benzoic एसिड की जो स्ट्रक्चर है उसको याद रखना होगा। बेंजीन के न्यूक्लियस पर जुड़ा है carboxylic group, C W H group यहाँ पर बेंजीन के न्यूक्लियस पर जुड़ा है। हमें इस बेंजीन, अब हमें ये जो Benzoic एसिड है इससे हमें ये फिनॉल बनाना है, यानी कि हमें कुछ ऐसा करना है जिससे कि ये जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है ये यहाँ पर अल्कोहलिक ग्रुप में चेंज हो जाए। तो ऐसा करने के लिए हमें देखिए किस किस प्रोसेस से गुजरना होता है, इसी तरह से आप याद करेंगे, ठीक है। तो देखिए ये है हमारे पास Benzoic एसिड की स्ट्रक्चर। जब आप Benzoic एसिड को, अ, सोडा लाइम के साथ जब इसको हीट करेंगे, सोडा लाइम क्या है, N A O H plus C A O, carbon monoxide, sorry calcium monoxide and sodium hydroxide, right. अब यहाँ पर बेसिकली होता क्या है, जब इसको सोडा लाइम के साथ हीट किया जाता है Benzoic एसिड को, तो यहाँ पर ये जो इसका सी डब्ल्यू एच ग्रुप है ये उड़ जाता है, यानी सिंपली ये कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में निकल जाता है, ठीक है। ये जो एच है ये वापस चला जाएगा, यहाँ पर बेंजीन रिंग से जुड़ जाएगा, और ये जो सी डब्ल्यू है ये सी ओ टू के फॉर्म में निकल जाएगा बाहर। तो सिंपली अगर मैं इस तरह से लिखूं तो शायद आपको आसानी से याद हो जाएगा। देखिए ये क्या होगा, बेसिकली जैसे ही आप सोडा लाइम डालते हैं तो सिंपली ये क्या करता है, ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप को कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में बाहर निकाल देगा। अब बचा क्या यहाँ पर, बेंजीन। अब ये जो बेंजीन है ये जब आप इसको कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ हीट करोगे तो इसका हो जाएगा सल्फोनेशन, ठीक है। तो बेंजीन का सल्फोनेशन कैसे होगा जब आप इसको concentrated H two S O four, sulphonation का मतलब क्या होता है, सन-, सल्फोनिक ग्रुप का एडिशन, ठीक है। सल्फोनिक ग्रुप क्या होता है, S O three H group, ठीक है। सल्फोनिक ग्रुप क्या होता है, S O three H group. तो आप ध्यान से देखेंगे तो इसका सल्फोनेशन हो चुका है, तो ये हमें प्राप्त हो गया बेंजीन सल्फोनिक एसिड। आप लोग देख रहे होंगे इन, इन इस दोनों फॉर्मूला में थोड़ा डिफरेंस है। डिफरेंस कुछ नहीं है, थोड़ा सा बस स्ट्रक्चर में डिफरेंस है कि इसमें ऑक्सीजन को थोड़ा अलग लिखा गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। है टोटल ऑक्सीजन की संख्या तीन ही है, दो यहाँ पर और एक यहाँ पर, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है एस ओ थ्री एच, लेकिन बस इसको थोड़ा अलग करके लिखाया गया है, ठीक है। तो ये है S O three H group जो कि सल्फोनेशन से बना है बेंजीन के। अब देखिए क्या होगा, अब ये जो बेंजो, अ, बेंजीन सल्फोनिक एसिड है इसमें जब आप सोडियम हाइड्रोक्साइड डालेंगे तो सिंपली क्या होगा, ये जो आपको ओ एच ग्रुप यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये यहाँ पर इसकी जगह लग जाएगा सोडियम, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली होगा क्या, यहाँ पर ये जो H आपको दिखाई दे रहा है, ये जो ये वाला H, ए, ये वाला जो H आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या करेगा, और इधर से ये जो है आपको दिखाई देगा सोडियम हाइड्रोक्साइड ब्रेक कैसे होता है, Na plus and O H minus में। ये जो OH माइनस है और ये जो H plus है ये निकलेगा प्लस के रूप में, यहाँ पर OH माइनस और ये H plus वाटर का एक मॉलिक्यूल बाहर, ठीक है, ये आपस में जुड़ करके माइनस एच टू निकल जाएगा बाहर। बचा क्या यहाँ पर, ये ऑक्सीजन बचा हुआ है जिस पर नेगेटिव चार्ज है। क्यों है नेगेटिव चार्ज? क्योंकि इसने हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रॉन है वो इसने ऑक्सीजन ने छीन लिया था, जिसकी वजह से इसकी इसके ऑक्सीजन पर आया माइनस चार्ज। अब आपका क्वेश्चन होगा क्यों छीना था, क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से ज़्यादा होती है, इसीलिए जिस, जिसके पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है यानी इसके पास इलेक्ट्रॉन को खींचने की क्षमता जो है वो ज़्यादा है। और ये बात मैं अपने कॉन्सेप्ट के अंदर आपको समझाता रहता हूँ। तो फाइनली होगा क्या, यहाँ पर देखो, यहाँ पर बन जाएगा सोडियम बेंजीन सल्फोनेट, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इस ऑक्सीजन से जुड़ चुका है सोडियम फाइनली, ठीक है, क्योंकि इस पर माइनस चार्ज है, सोडियम प्लस पॉजिटिव के रूप में जाकर इस, इस ऑक्सीजन पर जाकर माइनस के चार्ज पर जुड़ जाएगा, प्लस जाएगा माइनस के पास, माइनस जाएगा प्लस के साथ, इतना ही आपको ध्यान रखना है। अब ये जो सोडियम बेंजीन सल्फोनेट है, जब आप इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड अगेन डालोगे तो minus N A two S O three बाहर निकल जाएगा और बन जाएगा फिनॉल, राइट। इस प्रकार से आप Benzoic acid से फिनॉल बना सकते हैं, जो कि एग्जाम पेपर में कई बार साढ़े तीन नंबर दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है। और याद करने का सबसे सिंपल तरीका है, आपको रिएजेंट का वर्क पता होना चाहिए कि कौन से रिएजेंट का क्या काम है, ठीक, उसकी, उसी के बेस पर आप इसको आसानी से याद करेंगे।